C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरप्रस्तुत है कक्षा पांच की पाठ्टे पुस्तक हमारे आसपास का 19. पाठ किसानों की कहानी बीज की जुबानी प्रिष्ट 114 मैं हूँ नन्हा बाजरा बहुत साल पहले सन 1940 में मुझे लकडी के इस सुन्दर बक्से में रखा गया था आज मैं तुम्हें अपनी कहानी सुनाना चाहता हूँ यह सिर्फ मेरी नहीं मेरे किसान दामजी भाई के परिवार की भी कहानी है अगर आज ना सुनाई तो शायद फिर कभी ना सुना पाऊं मैं जन्मा था गुजरात के वान गाउं में उस साल बाजरे की फसल बहुत अच्छी हुई थी गाउं में त्योहार का महौल था हमारा इलाका आनाज साग सबजी के लिए बहुत मशूर था दामजी भाई हर साल अच्छी फसल के कुछ बीज अपने अगले साल के लिए रखा करते थे इसी तरह हम बीजों का वंश चलता सूखी लौकी को मिट्टी से लीप कर उसमें बीजों को रखा जाता मगर उस साल दामजी भाई ने हम बीजों को रखने के लिए छोटे-छोटे खानों वाला मजबूत लकडी का एक सुन्दर बकसा अपने हाथों से बनाया हमें कीडों से बचाने के लिए उसमें नीम की पत्तियां बिचाई तब और बीजों के साथ मैं भी यहीं रहने लगा उस समय दामजी भाई के सभी चचेरे भाई भी उनके साथ ही रहते थे गाउवाले एक दूसरे के खेतों में हाथ बटाते जब नई फसल तयार हो जाती तो सब साथ साथ त्योहार मनाते तब के खाने पीने की तो बात ही अलग थी सरदियों में खेत में ही ताजी सबजियों को मसालों के साथ एक मटके में भड़ते और उसको सील बंद कर देते प्रिष्ठ 175 75. कोईलों के अंगारों में मटके को उल्टा रख कर सबजी को पकाया जाता इस पकी सबजी को कहते हैं उंधियूं गुजराती में उंधियूं का मतलब है उल्टा उंधियूं के साथ मिट्टी के चूले में पकी बाजरे की रोटियों की सौंधी खुश्बू वह साथ में घर के दूद का मक्षन, दही और जितनी चाहे उतनी चाच तरह तरह की सबजियां अनाज अलग-अलग मौसम में उगाई जाते थी किसान अपनी जरूरत के अनाज सबजी घर में रखकर बाकी का शहर के दुकानदारों को बेच देते अनाज और सबजियों के अलावा कभी-कभी थोड़ी कपास भी उगाई जाती सूत की कताई और बुनाई भी घर में ही चर्खों और करगों पर की जाती थी बताओ, क्या तुम्हारे घर में रोटियां बनती हैं? किस अनाज से? क्या तुमने कभी जुआर या बाजरे की रोटी खाई है? तुम्हें कैसी लगी? पता करो और लिखो तुम्हारे घर में अनाज और दालों को कीड़ों से बचाने के लिए क्या-क्या करते हैं? अलग-अलग मौसम में खेती से जुड़े तुम्हार कौन-कौन से हैं? इन में से किसी एक तुम्हार के बारे में जानकारी इकठी करो जैसे तुम्हार का नाम, किस मौसम में मनाते हैं, किन-किन राज्यों में मनाया जाता है, क्या-क्या खाना पकाया जाता है उस तेहुआर को कैसे मनाते हैं? सब मिलकर या अपने अपने घरों में? अपने घर में बड़ों से पूछो क्या खाने की कुछ ऐसी चीजे हैं जो उनके जमाने में बनाई जाती थी पर अब नहीं प्रिष्ट 176 तुम्हारे इलाके में कौन-कौन से अनाज मशूर है बदलाव कुछ सालों में गाउं में कई बदलाव आए कुछ जगहों पर नहर का पानी पहुँच गया कहते थे दूर किसी बड़ी नदी पर बनाए बांध से यह पानी यहां लाया गया था फिर बिजली भी पहुँच गई बस बटन दबाओ तो रोशनी दीरे दीरे सभी लोग एक दो तरह गेहूं और कपास की ही फसल उगाने लगे जिन्हें बेच कर ज्यादा फाइदा हो दामजी भाई के खेतों से हम जुआर बाजरे और साग सबजियों की तो छुट्टी ही हो गई किसान बीजों को भी बजार से खरीदने लगे लोग कहते थे नई तरह के बीज हैं अब किसानों को पुराने बीज रखने की जरूरत ही नहीं थी अब तो खास मौकों पर ही मिलकर खास खाना पकाया जाता सब पुराने खाने के स्वाद को याद करते मगर बीज ही बदल गए तो सुआद कैसे न बदले फिर बाजार से खरीदी सबजी से घर की ताजी सबजी का मज़ा थोड़े ही आ सकता है दामजी भाई अब बूड़े हो गए थे उनका बेटा हस मुख खेती और घर का जिम्मा समालने लगा हस मुख खेती से खूब मुनाफ़क कमा रहा था उसने अपने पुराने घर को नया बनाया खेती में भी नई नई चीजें लाया पानी के लिए बिजली का पंप लगाया शहर में आने जाने के लिए मोटर साइकिल खरीद ली और जमीन जोतने के लिए ट्रेक्टर जो काम करने में बैलों को कई दिल लगते वह काम ट्रेक्टर कुछ ही समय में कर लेता हस मुख कहता अब हम सोच समझ कर खेती कर रहे हैं वही उगा रहे हैं जो बाजार में बेचा जा सके मुनाफ़के पैसों से हम अपना जीवन सुधार सकते हैं और ज्यादा तरक्टी कर सकते हैं प्रिष्ट 177 मगर बक्से में पड़े हम पुराने बीजों को ऐसी तरक्की पर शक्त था हम तो सोचते ही रह गए यह कैसी तरक्की हमारी और बैलों की तो चुट्टी ही हो गई ट्रेक्टर ने खेतों पर काम करने वाले लोगों को भी बेरोजगार कर दिया चर्चा करो बाजरे के बीज ने दामजी भाई की खेती और हस्मुक की खेती में क्या-क्या अंतर देखे जैसे से चाई, जमीन, जोतना त्यादी में हस्मुक कहता खेती के मुनाफे से हम और तरक्की कर सकते है तुम तरक्की से क्या समझते हो लिखो, तुम अपने गाउं या इलाके में क्या-क्या तरक्की देखना चाहोगे खर्चे पर खर्चा अगले बीच सालों में बहुत से बदलाव आए गाए बैल नहीं तो गोबर की खाद भी नहीं हस्मुक ने नई महंगी खाद डालनी शुरू की नए बीज ऐसे थे कि उनसे उगी फसल पर जल्दी कीडे लग जाते फसल पर दवाईयों का चिड़काव भी करना पड़ता पिष्ट एक सो अठतर उफ क्या बदबू थी उनकी हस्मुक का काफी पैसा इन सब पर खर्च होने लगा नहर का पानी कम हो रहा था अब हस्मुक के गाउं में सभी ने अपने अपने पंप लगा कर जमिन के बहुत नीचे से खूब पानी खीचा खर्चे पर खर्चे मुनाफ़ का पैसा बैंक के कर्जे में कटने लगा मुनाफ़ भी किया जब सभी लोग कपास उगाते तो कपास की कीमत भी कम ही मिलती एक ही तरह की फसल बार बार उगाने से और दवाईयों ने जैसे जमीन की जान ही खीचली खेती करना और उससे अपना गुजारा चलाना अब और मुश्किल होता जा रहा था हस मुख भी पहले जैसा ना रहा चिर्चिडा हो गया उसका जवान बेटा परेश पढ़ लिखकर खेती का काम करना चाहता बैंक का कर्जा चुकाने के लिए ट्रक ड्राइवर का काम करने लगा कभी रात रात भर घर नहीं लोटता कभी हफते भर भी नहीं परसों घर आया तो कुछ ढूडने लगा मा से पूचने लगा बा, दादा जी का वह पुराना बीजों का बक्सा कहां है ट्रक को ठीक करने वाले औजार रखने के काम आएगा अब समझे मैंने तुम्हें अपनी कहानी क्यों बताई सोचो और चर्चा करो आगे चल कर हस्मुक की खेती का क्या हुआ होगा प्रिष्ट 189 दामजी भाई के बेटे हस्मुक ने अपने पिता की तरह खेती करना पसंद किया हस्मुक का बेटा परेश खेती ना करके ट्रक चला रहा है उसने ऐसा क्यों किया होगा बीज को शक्ता की जो हस्मुक के साथ हुआ वह तरक्की नहीं है तुम्हें क्या लगता है क्या तुम्हारे आसपास कुछ ऐसे बदलाव हुए है जिने तरक्के मानने में कुछ दिकतें भी है क्या अखबार में छपी ये रिपोर्ट सुनो और उस पर चर्चा करो मंगलवार 18 दिसंबर 2007 आंधर प्रदेश यहां के कई किसान खेती में हुए घाटे की कारण बैंक का करजा नहीं चुका पाए है उन्हें जेल भेज दिया गया है ऐसे ही एक किसान है नालप्पा रेड़ी उन्होंने बैंक से 24,000 रुपे करजा लिया था यह करजा चुकाने के लिए उन्होंने सहुकार से भी भारी ब्याज पर करजा लिया कुल 34,000 रुपए देकर भी उनका सारा कर्जा ना पूरा हुआ वे कहते हैं ये बैंक किसानों को तो छोटा सा कर्जा ना चुकाने पर भी जेल भेज रहे हैं पर बड़े वेपारी उद्योग पती जो करोणों का कर्जा नहीं चुकाते उन्हें कुछ नहीं कहते देश के सैकडो किसानों की खेती में हुए घाटे की कहानी आंद्र प्रदेश के नालप्पा रेडी जैसी ही है सरकारी आकडों के अनुसार इनी कार्णों से सन 1997 से सन 2005 तक डेढ़ लाख किसान अपनी जान खुद ले चुके हैं यह संख्या शायद इससे भी ज्यादा हो के सवाल उठते हैं सब मिलकर कुछ सवाल बनाओ और किसी किसान से पूछो जैसे किसान एक साल में कितनी तरह की फसल उगाते हैं किस फसल को कितने पानी की जरूरत है अपने आसपास किसी खेत या बाड़ी पर जाओ वहां लोगों से बात करो और आसपास देखो बासकर भाई का फार्म देखा है और उस पर एक रिपोर्ट लिखी तुम भी सुनो देरी गाउं भासकर भाई की बाड़ी हमें दूर से ही नारियल के पेड़ दिख गए बाप रे एक नारियल के पेड़ पर कितने सारे नारियल हमें लगा वे तो जरूर बाजार से खरीदे महंगे खाद का इस्तिमाल करते होंगे पर बाड़ी में गुस्ते ही हम हैरान रह गए पूरी जमीन पर सूखे पत्ते, खर पतवार और जंगली घास फोज कुछ पेड़ों की एकाद सूखी शाखा देखकर लगा उसे कीड़ों ने खाया है बीच बीच में रंग विरंगे पत्तों वाले पौधे किस लिए हमने पूछा तो भासकर भाई ने बताया कि इन पौधों यानि क्रोटोन की जणे जमीन के बहुत अंदर नहीं जाती जब इनके पत्ते मुर्जाने लगते हैं तो वे जान जाते हैं कि बाड़ी के इस भाग को पानी देने की जरूरत है उन्होंने बताया कि वे फैक्टरी में बनी खाद का इस्तेमाल नहीं करते उनकी जमीन उपजाओ बनती है जड़ों, पत्तों, शाखाओं की सड़ने से और केचुओं से ध्यान से जमीन को देखा तो केचुओं दिखे कितने सारे केचुओं ही केचुओं थे पूरे फार्म में शायद लाखों होंगे भासकर भाई ने बताया ये केचुओं जमीन में छेद बनाते रहते हैं इससे जमीन पोली हो जाती है इन केचुओं के मल से जमीन उपजाओ बनती है फिर प्रमीन ने शहर में रहने वाले अपने चाचा के बारे में बताया उन्होंने एक गड़ा खोदा जिसमें केचुओं को रखा है वे रसोई घर का सारा कचरा सबजी पल के चिलके उस गड़े में डाल देते हैं इस तरह गड़े में खाद बनती रहती है कचरे का अच्छा इस्तेमाल भी हो जाता है और बाजार की खाद से ज्यादा अच्छी और सस्ती खाद भी मिल जाती है फिर हमने इस फाम में उगे कई फल भी चके मज़ा भी आया और एक अलग तरह की खेती के बारे में भी हमने जाना समू के सदस्य प्रफुल, हंसा, कृतिका, चक्की, प्रमीन कक्षा 5C, बाजरे के बीज का सफर, खेत से प्लेट तक बाजरे की बाली को ओकली में रखते हैं मूसली से कूट कर बाजरे के दानों को बाली से अलग करते हैं बाजरे के दाने अलग हो जाते हैं आज कल यह काम हाथ से नहीं, बलकि एक बड़ी मशीन जिसे थ्रेशर कहते हैं, उससे किया जाता है. दोनों एक ही काम करने के अलग-अलग तरीके हैं, जिने हम तकनीक भी कह सकते हैं. उसके बाद अलग-अलग तरीकों से चक्की से आटा पीशते हैं और उसके बाद छलनी से चानते हैं इनी प्रक्रियाओं को दिखाने के लिए यहां चितर भी दिये गए हैं हम क्या समझे हमारे खाने में कई बदलाव आये हैं ऐसा कैसे कह सकते हैं बाजरे के बीज की कहानी बड़ों से मिली जानकारी के आधार पर लिखो अगर सभी किसान एक ही तरह के बीज बोएं एक ही तरह की फसल उगाएं तो क्या होगा? किसानों की कहानी बीज की जुबानी अभी आप सुन रहे थे कक्षा पांच की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का उन्नीसवां पाठ प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नए दिल्ली भारत